लकडबग्गा और शेर एक ही जमीन को घेरते हैं, एक ही शिकार का शिकार करते हैं, और एक ही तरह के जानवरों के अफशेशों को नश्ट करते हैं, परिनामस्वरूप वे एक दूसरे से भोजन चुराते हैं, एक दूसरे का पीछा करते हैं, और यहां तक कि एक दूसरे के बच्चों को मार भी देते हैं, एक नर शेर पर हावी होने के लिए उस संख्या से दोगुनी संख्या दस से एक की आवश्चक्ता होगी, तभी वे सफल हो पाएंगे वास्तविक लडाई में अन्यथा एक नर शेर लकडबग्घो के पूरे कबीले को डरा सकता था, शेर लकड बगघे की खाने की आवाज को पहचानना सीख लिया है, पुरी वीडियो के लिए एपिक वाइड लाइफ वीडियो यूट्यो चैनल पर जाएं और चैनल को सब्सक्राइब भी करें